दोस्तों, हमारी टीम की हेल्पलाइन नंबर पर एक कॉल आया कि गांव देई से लगभग दो किलोमीटर दूर गुड़ा गोपाल जी के गांव के जंगलों में एक गौ माता है जिसका प्रोलेप्स बाहर निकला हुआ है। दोस्तों, प्रोलेप्स को आम भाषा में डील या फूल कहते हैं। दोस्तों, जैसे ही हमारी टीम को सूचना मिली, हम मौके पर वहां पर पहुंच गए। दोस्तों, दरअसल गौ माता का काफी ज्यादा प्रोलेप्स बाहर निकला हुआ था। जिन सज्जन ने हमें कॉल किया था, हमने उनसे निवेदन किया, आपको जैसे ही गौ माता दिखाई दे आप उसे बांध लें और टीम को सूचना दे दें। दोस्तों, करीब दिन के दो बजे उन सज्जन का हमारे पास कॉल आता है। वो कहते हैं कि गौ माता जंगल में एक बबुल के पेड़ के नीचे बैठी हुई है। सूचना मिलने पर हमारी टीम मौके पर वहां पर पहुंच गई और देखा कि गौ माता के प्रोलेप्स काफी ज्यादा बाहर निकला हुआ है और गौ माता दर्द में होने के कारण खड़ी भी नहीं हो पा रही है। हमारी टीम के द्वारा गौ माता को डंडों की सहायता से गाड़ी में बैठाया गया और देई सेंटर पर रेफर किया गया और चिकित्सा प्रभारी राकेश जी सैनी द्वारा गौ माता के प्रोलेप्स की जांच की गई और जांच के दौरान पता लगा कि गौ माता का प्रोलेप्स निकले हुए लगभग दो से तीन दिन हो गए हैं और अगर जल्द से इलाज नहीं हुआ तो गौ माता की जान को भी खतरा है। दोस्तों, सबसे पहले राकेश जी सैनी के निर्देशन में गौ माता के प्रोलेप्स को अच्छी तरह से साफ किया गया और गौ माता के प्रोलेप्स को अंदर किया गया। दोस्तों, सबसे ज्यादा हैरानी हमें उस वक्त हुई जब गौ माता के प्रोलेप्स को अंदर करने के बाद करीब पाँच लीटर के आसपास पेशाब बाहर निकला। दोस्तों, न जाने कितने दिनों से गौ माता का पेशाब बंद था और न जाने गौ माता कितनी तकलीफ में होगी। दोस्तों, प्रोलेप्स अंदर करने के बाद गौ माता को टांके लगाए गए और साथ ही साथ आवश्यक दर्द निवारक दवाइयां दी गई। और मुझे ये बताने में काफी खुशी है कि गौ माता का इलाज सेंटर पर नियमित रूप से किया जा रहा है। हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं दीपक जी मीणा का, जो कि गौ माता के रेस्क्यू से लेकर गौ माता के इलाज तक हमारे साथ रहे। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि गौ माता बहुत जल्द स्वस्थ हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी टीम द्वारा किया गया ये कार्य अच्छा लगा हो तो इसे जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।